ओम हरी हराए नमा प्रश्न के लिए ख्शामा करें महायोगी राज सुना है आप त्रिकाल दर्शी है और मृत शरीर में भी प्रान फूब सकते हैं अपनी पीडा कहो महारानी मैं अपनी पतिदेव की विशे में जानना चाहती हूं महाबली जलंदर की विशे में हां योगी राज अमंगल दिखाई दे रहा है अमंगल अर्थात अर्थात महाबली जलंदर अब जीवित नहीं है नहीं नहीं योगी राज ऐसे न कहें उनके प्रति मेरी भक्ति की शक्ती उनकी रक्षा कर रही हैं तुम्हारी भक्ति के प्रभाव से हम अप अरिचित नहीं है विरिंदा मृत जलंदर के मुख मंडल पर पहले जैसा तेज अब भी विद्यमान है तो योगी राज मुझे मेरे पती की पास भेजते हैं हमारे होते वे इतना कश्ट क्यूं व्रिंदा की तुम्हारे मृत्पती जलंदर का शरीर हम्ण यहीं मंगवा देते हैं तो.. a... स्वामी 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 यह क्या होगां स्वामी यह सब क्या स्वामी मेर होट हुए ़ुछ नही होगा शामी आपको कुछ नहीं हो सकता स्वामी, जागे स्वामी, स्वामी, जागे स्वामी वुरिंदा, प्रलाप करने की आवशक्ता नहीं है, हम तुम्हारे मृत्पती को पुनर जीवित कर देते हैं जागे स्वामी, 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 स्वामी माता, नारत का प्रणाम स्विकार करें, यह क्या, आप अकेली है, वो भी उदास, महाप्रबु कहां गये हैं नारत, जिस सरलता से तुमने इतने सारे प्रश्न पूछ डाले, उसी सरलता से मैं तुम्हारे सभी प्रश्नों का उद्दर नहीं दे सकती प्रश्न पूछना मेरा आशय नहीं था, महाप्रबु को न देखकर मैं असमंजस में हूँ वो तो मैं भी हूँ, क्योंकि वे किसी धर्म संकट की बात कहकर अचानक अंतरध्यान हो गए स्पाश्ट रूप से उन्होंने मुझे कुछ भी नहीं बताया केवल इतना कहा कि इस धर्म संकट का संबंध जलंधर और व्रिंदा से हैं नारायन नारायन इसलिए आप उदास है माता स्वाभाविक है स्थिती समझा करू नारत समझ गया माता मैं सब समझ गया स्थिती भी और परिस्थिती भी क्या समझ गये यही कि इस धर्म संकट का संबंध जितना आपके भ्राता महाबली जलंधर और महारानी व्रिंदा से है उतना ही संबंध भगवान भोले नात और माता पार्वती से भी है नारद तुम संबंदों की जोड़तोड बैठाने में पटू हो पर यहाँ शिव पारवती की चर्चा कहां से आ गई आ ऐसे गई माता हम सब भगवान भोले नाथ की लीला की कट पुतलिया है भगवान भोले नाथ हमें जैसे नचाते हैं हमें नाचना पड़ता है नार आये नार आये परन्तु आप चिंता न करे भगवान श्री हरी विश्नु शीग रही अपना कारे पूर्ण कर लौट जलंधर के मृत मायावी शरीर को प्रकट करके व्रिंदा को आश्वस्त कर दिया था कि जलंधर जीवित है और शेशकार्य को पूर्ण करने ही तूँ श्री हरी विश्नु ने ऐसी लीला रचे जिसके परिणाम स्वरूप जलंधर का अंत होना निश्चित था इस लीला के प तुम्हारे मन की पीड़ा की शांती के लिए मैं तुम्हें वर्दान देता हूं कि देवी लक्ष्मी की प्रतीक तुलसी में तुम सदा सदा के लिए निवास करके पूजेत्या प्राप्त करोगी सभागे वति स्तुरियां तुम्हारी पूजा करके सभागे का सम्मान प्राप्त करेंगी इतने पर भी अब मेरी जीवित रहने का कोई अर्थ नहीं है मैं जा रही हूँ ओम नमाशिवा कि देवी व्रंदा ने पंचाक्षरी मंत्र का जाब करते हुए स्वेक्षा से देह त्याक कर मोक्ष प्राप्त किया ये घटना भी शिव लीला का एक अंश ही था ऐसी शिव लीला जिसका आद्यंत और रहस्य आज तक कोई समझ नहीं पाया उस लीला धारी से लीला के वशिभूत होकर